नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं live cities. देखिए, हम लगातार चर्चा कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की, और भारतीय जनता पार्टी की चर्चा क्यों कर रहे हैं? बिहार भाजपा ने कल अपने जिलाध्यक्षों के नामों का ऐलान किया। देखिए, भारतीय जनता पार्टी के संगठन में सांगठनिक दृष्टिकोण से बिहार में कुल 45 जिले हैं, तो 45 नामों का ऐलान हुआ और इसके बाद तरह-तरह की चर्चाएं शुरू हो गई। भूमिहारों में चर्चा शुरू हुई बेगूसराय में। बेगूसराय में चर्चा क्यों शुरू हुई? देखिए, बिहार के Bhumihar मानते हैं कि उनका सबसे मजबूत किला बेगूसराय है और बेगूसराय में लगातार बीजेपी के जिलाध्यक्ष Bhumihar ही हुआ करते थे, लेकिन इस बार इतिहास बदल गया। वहां जो धींगा मुश्ती है भूमिहारों के बीच, बिहार बीजेपी ने वहां कुशवाहा जाति के राजीव कुमार वर्मा को जिलाध्यक्ष बना दिया बेगूसराय भाजपा का। तो बेगूसराय के Bhumihar सन्नाटे में चले गए। कुछ लोग कह रहे हैं कि नीतीश कुमार के वोट बैंक में सेंधमारी की कोशिश जारी है। तो बेगूसराय की खबर हम बता ही रहे थे कि Jehanabad से भी फोन आ गया। बिहार के Bhumihar Jehanabad को भी अपना अभेद्य किला मानते हैं। हालांकि 2019 में ढह गया था जब जदयू ने एनडीए में शामिल रहकर चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी को उम्मीदवार बनाया और उन्हें जीत भी मिली। तो देखिए, अब बिहार बीजेपी ने भी Jehanabad में भाजपा के भीतर भूमिहारों का दुर्ग खत्म कर दिया है, भूमिहारों का युग खत्म कर दिया है। कल जब सांगठनिक जिलाध्यक्षों की सूची का ऐलान किया गया तो Jehanabad भाजपा के जिलाध्यक्ष बनाए गए अजय देव। और अजय देव ये कौन? जैसे ही सूची सामने आई, Jehanabad पहुंची, लोग आपस में पूछने लगे, अरे भाई ये बीजेपी में अजय देव कौन है, किस जाति से है, कहां के रहने वाले हैं? तो कई लोगों को कई घंटे लगे तब मालूम हुआ कि भाजपा में कोई अजय देव भी हैं। देखिए, आज जब हमने Jehanabad में बात की या Jehanabad के लोग जो हमें संपर्क कर रहे थे, वे कह रहे हैं अजय देव भी जाति से कुशवाहा हैं। तो देखिए, बेगूसराय में भी जो भूमिहारों का किला, वहां भी कुशवाहा को बनाया गया और Jehanabad जिसे भी Bhumihar अपना किला मानते हैं, वहां भी अजय देव को बनाया गया, जो जाति के कुशवाहा हैं। कोई भेलावर थाना क्षेत्र के सुप्पी गांव के रहने वाले बताए जा रहे हैं और वहां के Bhumihar, मतलब Jehanabad के Bhumihar दंग हैं, क्योंकि यदि वे पुराना इतिहास देखते हैं Jehanabad भाजपा का, तो सुरेश कुमार शर्मा निवर्तमान अध्यक्ष थे, उनके पहले पूनम देवी थी, शशि रंजन रहे हैं, कुमार अवधेश रहे हैं, राधा मोहन शर्मा रहे हैं, रामकिशोर शर्मा रहे हैं, ललन कुमार रहे हैं। देखिए, पिछड़ी और अति पिछड़ी जातियों की बात करेंगे तो कानू जाति से कभी नरेश कुमार अध्यक्ष बने थे भाजपा के। तो Jehanabad के भूमिहारों को लग रहा है कि 2019 में तो नीतीश कुमार ने चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी को उम्मीदवार बनाकर। और अब 2023 में, मतलब 2024 के लोकसभा चुनाव के पहले बीजेपी ने भी, जिस पर सबसे अधिक भरोसा करते हैं Bhumihar, कहते हैं यह मेरी पार्टी है, उसने भी दगा दे दिया और Jehanabad में Bhumihar की जगह Kushwaha को, अजय देव को जिलाध्यक्ष बना दिया, मतलब Taaj पहना दिया। देखिए, बिहार की राजनीति में इन दिनों कुशवाहा जाति का महत्व बहुत बढ़ा हुआ है, क्योंकि कुशवाहा जाति को एनडीए मतलब राजग अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रहा है। उपेंद्र कुशवाहा कैसे जेडीयू से बाहर आए, उन्होंने राष्ट्रीय लोक जनता दल का निर्माण किया, वे किस तरीके से भाजपा के करीब जा रहे हैं, आपने देखा दो दिनों पहले ही केंद्र सरकार ने सिक्योरिटी थ्रेट्स का ध्यान रखते हुए उन्हें बाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा दी और आज इस पर ललन सिंह जो जेडीयू के नेशनल प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने तंज भी कसा कि अब उपेंद्र कुशवाहा भाजपा की स्तुति नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। लेकिन इसके साथ उन्होंने यह भी कहा कि आप बाई प्लस दे दें या जेड प्लस दे दें, वोट कितना आया था, कितनी सीटों पर उपेंद्र कुशवाहा जीते थे, इसका भी ख्याल रखा जाना चाहिए। तो देखिए, बीजेपी के भीतर कुशवाहा जाति का महत्व बढ़ा हुआ है। आपने वह दौर भी देखा कि जब बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी और विधानसभा और विधान परिषद में विरोधी दल के नेता के चयन की बारी आई तो सम्राट चौधरी को विधान परिषद में, शकुनी चौधरी के बेटे हैं, सम्राट चौधरी का वजन और कद भाजपा के भीतर लगातार बढ़ रहा है। लेकिन इसी बीच उपेंद्र कुशवाहा भी बीजेपी के करीब आए हैं। तो यह देखना होगा कि भाजपा में भूमिहारों की छटनी हो रही है, Bhumihar कम किए जा रहे हैं संगठन में, लेकिन कुशवाहा बढ़ाए जा रहे हैं, तो इसका राजनीतिक प्रभाव कितना पड़ता है, नीतीश कुमार के वोट बैंक में कितनी सेंधमारी होती है। और भाजपा यह मानकर चलती है कि सवर्ण तो मेरे साथ रहेंगे ही, जब तक नीतीश कुमार के साथ तेजस्वी यादव है, सवर्ण मेरे बगैर कहीं और रह नहीं सकते। हालांकि तेजस्वी यादव कहते हैं मैं तो ए टू जेड की बात कर रहा हूं, वे अब भूमिहारों को भी टिकट दे रहे हैं। बिहार विधान परिषद के चुनाव में आपने देखा कि उनके पांच प्रत्याशी चुनाव जीते, Bhumihar जीते। तो अब आगे लोकसभा चुनाव में वे क्या प्रयोग करेंगे, कितने भूमिहारों को टिकट देंगे, नहीं देंगे, या टिकट देने की जिम्मेदारी कांग्रेस को दे देंगे, यह देखने की बात होगी। क्योंकि 2019 में आरजेडी ने किसी Bhumihar को टिकट नहीं दिया था और 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में भी यदि आप अनंत सिंह को छोड़ दें, मोकामा में अनंत सिंह चुनाव जीतते हैं, हारते हैं, अभी तक कभी हारे नहीं हैं, तो अनंत सिंह वहां व्यक्ति हैं, वहां पार्टी काम नहीं करती है। तो इसके सिवाय विधानसभा चुनाव में भी आरजेडी ने किसी Bhumihar को टिकट नहीं दिया था। लेकिन जब ए टू जेड के फार्मूले की बात चल रही है और यदि ये जो भाजपा भी परिवर्तन कर रही है इसका कुछ प्रभाव दिखता है तो महागठबंधन क्या करेगा, यह देखने की बात होगी। तो Jehanabad में भी Bhumihar युग खत्म हो गया है, कुशवाहा को Taaj मिला है। यह खबर आप जरूर समझेंगे राजनीतिक दृष्टिकोण से। देखिए, मैं इसलिए कहता हूं कि कभी-कभी मैं जाति की चर्चा नहीं करना चाहता हूं, लेकिन बिहार में जाति की चर्चा न हो यह बात संभव नहीं है और भाजपा वाले तो इसमें पीछे ही नहीं रहते हैं। जब बिहार में नए राज्यपाल बने तो राज्यपाल कौन है, किस जाति के हैं, यह कोई नहीं जानता था। वे गोवा में विधानसभा के अध्यक्ष थे, हिमाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल थे। उनका जो टाइटल है उससे जाति का पता चल भी नहीं रहा था। लेकिन शपथ ग्रहण के तुरंत बाद बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने एक Facebook पोस्ट किया था और उस Facebook पोस्ट में यह बताया था कि बिहार के नए राज्यपाल रविदास जाति से आते हैं। तभी बिहार को जानकारी मिली कि वे रविदास जाति से आते हैं। देखिए, राज्यपाल और राष्ट्रपति के बारे में जब जाति बताना पड़े तो आप समझ सकते हैं कि राजनीति कहां तक पहुंच रही है। इसलिए बिहार में राजनीति हो, उम्मीदवार हो, जिलाध्यक्ष हो और जाति की चर्चा न हो, यह बात तो संभव ही नहीं है। इसलिए भाजपा नए प्रयोग कर रही है, भूमिहारों को नफा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, इसकी समीक्षा वे खुद करेंगे। अब जबकि हमने बेगूसराय और Jehanabad की खबर आपको बताई है, कई और जिलों से इनपुट्स आ रहे हैं, उन पर भी हम ध्यान रखे हुए हैं। जो जानकारी प्राप्त होगी आपसे हम जरूर शेयर करेंगे और सबसे पहले बताएंगे कि 2024 के लिए बिसात किस तरीके से किन लोकसभा क्षेत्रों में कौन बिछा रहा है, कौन आगे रहेगा, कौन पीछे रहेगा, किसे टिकट मिलने की संभावना, सब कुछ बताएगा Live Cities. आप देखते रहिए। और यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा। और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।